नमस्कार दोस्तों, मैं Vishnu Sharma, RPSC selected second grade teacher, स्वागत करता हूं आप सभी का English by Vishnu Sharma YouTube channel पर। सभी विद्यार्थियों को, सभी बच्चों को जो तैयारी कर रहे हैं RPSC first grade की या तैयारी करना चाहते हैं RPSC first grade teacher बनने की, व्याख्याता बनने की, उन सभी बच्चों को, सभी विद्यार्थियों को मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। क्योंकि हमें पता है नोटिफिकेशन आप तक पहुंच चुका होगा कि RPSC first grade की जो वैकेंसी है 2024, क्योंकि एग्जाम होगा अपना 2025 में, एग्जाम कब होगा इस बारे में भी हम बात करेंगे। तो वैकेंसी आज रिलीज हुई है, है ना, नोटिफिकेशन पूरा आ चुका है। आपके जो आवेदन है, यानी सर हमें फॉर्म कब से भरना है, फॉर्म आपको भरना है, आवेदन 5 नवंबर को शुरू होंगे और 4 दिसंबर 2024 तक ये आवेदन चले। यानी आप फॉर्म भरें, टाइमली फॉर्म भर दो। उसके भाई फॉर्म भरने का वेट क्यों करना, लास्ट टाइम भरेंगे, पहले भरेंगे, बीच में भरेंगे, फॉर्म भर दो जितना जल्दी हो सके। जैसे ही दिवाली बाद आप फ्री हो, फॉर्म भर दो, ठीक है। फिर आपके तैयारी में लग जाओ, फिर फॉर्म की टेंशन छोड़ो, ई मित्र पे जाने की टेंशन छोड़ो, फालतू की बातें छोड़ो। तो सबसे पहले काम आपको क्या करना है, फॉर्म भरना है, ठीक है सर। तो 1st grade teacher आपको बनना है। अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया बात है, और अब आप तैयारी शुरू करना चाहते हैं, आप न्यू स्टूडेंट्स हैं, पहली बार RPSC first grade की वैकेंसी के लिए आप तैयारी करना चाहते हैं, है ना, या तैयारी करने के इच्छुक हैं, तो कैसे आपको तैयारी करनी है ये मैं आज आपको बताने वाला हूं। आज हम इस बारे में डिस्कशन करेंगे कि कैसे हमें तैयारी करनी चाहिए, क्या-क्या हमें पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए। न्यू Syllabus भी ऐड हुआ है, तो Syllabus में क्या नया है, क्या परिवर्तन हुआ है Syllabus में, हम उस बारे में भी देखेंगे। सब कुछ चीजें आपको इसी वीडियो में मिलेगी, तो इस वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है। भाई आप टीचर बनने वाले हो, 1st grade के, 1st grade के टीचर बनोगे, 10-15 मिनट, 20 मिनट, 25 मिनट, जितना भी ये वीडियो बनेगा इतना टाइम आप दो। मेरी गारंटी है जैसे ये वीडियो खत्म होगा तो आप कुछ अच्छा ही कमेंट करके जाएंगे कि हाँ सर आपने सब कुछ सही बताया और इससे हम बिल्कुल हमें बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। ये वीडियो हमारे लिए बेनिफिशियल है, ये आपका कमेंट होगा, I can guarantee है, मेरी गारंटी है। तो लास्ट तक आप जरूर इस वीडियो को देखें। पहली बात, सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। क्यों? क्योंकि इस चैनल पर फ्री क्लासेस जो हैं RPSC first grade English के लिए, RPSC सेकंड ग्रेड English के लिए और रीड इंग्लिश के लिए फ्री क्लासेस आपको यूट्यूब पर मिलने वाली है। क्लासेस शुरू भी हो चुकी है, आप वीडियोस में देख सकते हैं, ठीक है। क्लासेस स्टार्ट भी कर दी है, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, पीवाईक्यूज की क्लासेस स्टार्ट हो गई है, ठीक है। और टॉपिक वाइज क्लासेस भी आपको मिल जाएगी। एक सेलेक्टेड टीचर आपको पढ़ा रहा है, ठीक है, तो आप ट्रस्ट कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ राजस्थान में मुझे पढ़ाते हुए लगभग 8 साल हो चुके हैं। राजस्थान में बड़े से बड़े संस्थान और छोटे से छोटे संस्थान लगभग सब जगह मैंने पढ़ाया है शुरू से एंड तक।
ठीक है, अब मैं बच्चों को फ्री एजुकेशन देता हूं यहां पर यूट्यूब, ठीक है, तो आप बच्चे सभी जुड़ें, सभी विद्यार्थी जुड़ें। चलिए, तो नया Syllabus के बारे में भी हम बात करेंगे, Syllabus में क्या नया जुड़ा है, एग्जाम कब होगा। बच्चों के दिमाग में सबसे पहली बात ये आती है एग्जाम कब होगा, उसके बारे में भी आज हम बात करेंगे कि हमें क्या करना चाहिए, इस टॉपिक पर क्या बात करनी चाहिए, कब हो सकता है एग्जाम, है ना, क्या टाइम टेबल क्या हो सकता है उस एग्जाम का, क्योंकि आरपीएससी ने अभी तक कैलेंडर जो है जारी नहीं किया है, तो एग्जाम कब हो सकता है उस बारे में क्या चीज फाइनल हो सकती है, है ना, कि सर ये महीना हम लेके चलें, इस महीने में एग्जाम हो जाएगा, तो वो महीना कौन सा होगा वो भी मैं आपको बताऊं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे जो नोटिफिकेशन आया है उस बारे में। नोटिफिकेशन में देख लो आप, हम बात कर रहे हैं RPSC first grade english को लेकर। RPSC first grade english को लेकर बात करें तो यहां पर देखो इंग्लिश की जो पोस्ट है, ये कलर दिख रहा है आपको, दिख रहा होगा, ठीक है। इंग्लिश की हम बात करें तो इंग्लिश की हमारे पास 325 पोस्ट है, और हिंदी की हम बात करें तो हिंदी की कितनी पोस्ट दे रखी है, 350 पोस्ट दे रखी। कितनी पोस्ट है, 350 पोस्ट है। ऐसे संस्कृत की 64 है, राजस्थानी के साथ, पंजाबी की 11, हिस्ट्री की 90 है, पॉलिटिकल साइंस 225, ज्योग्राफी 210, इकोनॉमिक्स 35, सोशियोलॉजी 16, होम साइंस 16, केमिस्ट्री 36, इस तरह से पोस्ट दी गई है। ठीक है, तो इंग्लिश की पोस्ट 325 है। अब आप कोई सी भी कैटेगरी के बच्चे हो, अगर आपकी तैयारी अच्छी है, अगर आपकी तैयारी बेस्ट रहेगी तो ये 325 पोस्ट बिल्कुल आपके लिए है, है ना। इसमें फीमेल वाली पोस्ट हटा दो, ठीक है, ये पूरी पोस्ट आपके लिए है, बॉयज के लिए बॉयज वाली पोस्ट, गर्ल्स के लिए गर्ल्स वाली पोस्ट। ठीक है, अगर आप जनरल फाइट करते हैं तो ये पोस्ट आपके लिए है, 325 की 325 पोस्ट आपके लिए है। अगर आप जनरल फाइट कर लेते हैं तो जनरल की कट ऑफ से ऊपर नंबर ले आते हैं या जनरल की कट ऑफ के बराबर आपके नंबर आ जाते हैं, तो पोस्ट कम नहीं है। पहली बार सालों में इतनी अच्छी जो पोस्ट है आपको मिली है। 1st grade में 325 पोस्ट होना इंग्लिश इंग्लिश सब्जेक्ट की बहुत बड़ी बात मानी जाती है। ठीक है, अगर आप पहली बार एग्जाम दे रहे हैं तो आप देखना पिछली बार कितनी पोस्ट थी, उससे पिछली बार कितनी पोस्ट थी, इससे कमी थी, इस बार ज्यादा है। ठीक है, तो इंग्लिश की पोस्ट हमारे पास कितनी है सर, 325 पोस्ट है। 325 में से अगर हम डिवाइड करें तो जनरल की 82 है, फिर जनरल में डब्ल्यू ई की 23 है, विडो की 9 है, डाइवोर्सी की 3 है, फिर वापस आ गए एस सी में आ गए हम 36 11 4 1, इस तरह से कंप्लीट नोटिफिकेशन आप पढ़ेंगे ही, वो सारी चीजें आपके पास है। अब हम बात करने वाले हैं, इस तरह से सारी पोस्ट दी गई है, कोच है, ड्राइंग है, क्या कॉमर्स में 340 पोस्ट है, अच्छी पोस्ट है, फिजिक्स में भी 147 पोस्ट है। आपके आवेदन मैंने बता दिए 5 नवंबर से स्टार्ट होंगे। कब से आवेदन स्टार्ट होंगे? 5 नवंबर से स्टार्ट होंगे। कितने पेपर होंगे सर इसमें? दो पेपर होंगे, एक फर्स्ट पेपर होगा, एक second paper. First paper common होता है सभी के लिए, फर्स्ट पेपर क्या होता है? कॉमन होता है सभी के लिए। पिचहत्तर क्वेश्चंस आते हैं। कितने क्वेश्चन आते हैं? पिचहत्तर क्वेश्चन आते हैं फर्स्ट पेपर में। 75 क्वेश्चन है हमारे पास। और सेकंड पेपर, सेकंड पेपर में डेढ़ सौ क्वेश्चंस आते हैं आपके सब्जेक्ट के। जिस सब्जेक्ट के आप टीचर बनने वाले हैं उस सब्जेक्ट के 150 क्वेश्चंस जो हैं आपको मिलते हैं। ठीक है सर, ये बात हो गई क्लियर। इन चीजों में पांच ग्यारह से दिनांक चार बारह दो हजार चौबीस रात्रि बारह बजे तक आवेदन आप कर सकते हैं। सारे इंस्ट्रक्शंस हैं, इनको पढ़ लेना। हाँ, बीच में एक बात बता दूं, जो बच्चे एमए फाइनल में हैं, एमए फाइनल में हैं, वो फॉर्म्स भरें या नहीं भरें? फॉर्म्स भर सकते हैं, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, बिल्कुल आप खुश हो जाइए, बिल्कुल आप फॉर्म भर सकते हैं। Yes, you can fill the form, आप फॉर्म भर सकते हैं जो एमए फाइनल में। ठीक है सर, बीएड कर रहे हैं, एमए फाइनल हो चुका, बीएड फाइनल चल रहा है, तो भी आप भर सकते हैं। चलिए, ये बात हो गई क्लियर। अब हम बात करेंगे यहां पर, यह है हमारी इंपॉर्टेंट चीज जिस पर हमें चर्चा करनी है। इंपॉर्टेंट बात यह है, फर्स्ट पेपर मैंने आपको बताया ड्यूरेशन होगा एक घंटे तीस मिनट में आपको पिचहत्तर क्वेश्चन करने। कितने क्वेश्चन करने हैं? पिचहत्तर क्वेश्चन करने हैं अपने। सब्जेक्ट क्या क्या आएगा सर? फर्स्ट पेपर में क्या सब्जेक्ट मिलेंगे हमें? हिस्ट्री ऑफ राजस्थान है, हिस्ट्री ऑफ राजस्थान, राजस्थान का इतिहास है। इंडियन हिस्ट्री है जिसमें स्पेशल आपको जोर दिया गया है किस पर? इंडियन नेशनल मूवमेंट पर, है ना, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो हुए थे उनमें। फिर है आपकी रीजनिंग के क्वेश्चन है दो चार, स्टेटिस्टिक्स के क्वेश्चन है सेकेंडरी लेवल के, मैथमेटिक्स सेकेंडरी लेवल, लैंग्वेज में हिंदी इंग्लिश के चार चार क्वेश्चन भी आ जाते हैं, पांच पांच क्वेश्चन भी आ जाते हैं। ठीक है, चार पांच चार पांच क्वेश्चन है। करंट अफेयर्स आप अभी से पढ़ना चालू कर दें, पूरे साल भर की करंट अफेयर्स आएगी 2024 2025। ठीक है, अच्छे से करंट अफेयर्स पढ़ लें। जनरल साइंस, जनरल साइंस है, पांच क्वेश्चन आते हैं। इंडियन पॉलिटी है, ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान है, ये दो सब्जेक्ट आप अच्छे से तैयार कर लेना। Indian polity of geography of Rajasthan, Indian polity और geography of Rajasthan. General science, अगर आपको साइंस में, साइंस में इंटरेस्ट है तो साइंस आप पढ़िए, नहीं तो साइंस की इजी इजी जो टॉपिक्स हैं जो जनरली हमें याद हो जाते हैं, रोग है, हैं ये ब्लड वगैरह के क्वेश्चंस हैं, थोड़े से विटामिन वगैरह के क्वेश्चंस आते हैं, है ना, इस तरह के क्वेश्चंस जो है आप पढ़ के चले जाओ तो चार पांच क्वेश्चन आते हैं, एक दो आपके सही हो जाते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। फिर देखो सबसे बड़ी बात जो क्या है, नई चीज जो यहां पर करी है, Syllabus में चेंज जो हुआ है, Syllabus में चेंज, Syllabus में चेंज हम बात करेंगे कि किस तरह से आपको तैयारी करनी चाहिए। पहले Syllabus की बात कर रहे हैं हम। Syllabus में क्या चेंज हुआ, पहले क्या था, एजुकेशन साइकोलॉजी जो आती थी ना, एजुकेशन साइकोलॉजी शिक्षा मनोविज्ञान जो आती थी वो आपके सेकंड पेपर में आती थी। कौन से पेपर में आती थी सर? सेकंड पेपर में आती थी। लेकिन इस बार उठाकर कौन से पेपर में दे दिया है? फर्स्ट पेपर में दे दिया है। कौन से पेपर में दे दिया है? फर्स्ट पेपर में। इस बार फर्स्ट पेपर में एजुकेशन साइकोलॉजी आपको दे दी है, एजुकेशन साइकोलॉजी फर्स्ट पेपर में दे दी है। एजुकेशन मैनेजमेंट, ठीक है, ये पहले भी था अब भी है।
Educational scenario in Rajasthan, Rajasthan का शैक्षिक परिदृश्य क्या है, राजस्थान में शिक्षा की स्थिति क्या है, वो क्वेश्चंस आएंगे। Right of children to free and compulsory education 2009 वाला ये एक्ट है, ये नियम है, ये आपको पढ़कर जाना है। इसमें से एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन कंफर्म आते हैं और आने जरूरी भी है, आएंगे, फिक्स है, ये पढ़कर जाना है। ये ऐसे क्वेश्चन है जो हमारे गलत नहीं होने चाहिए। हम बच्चे लास्ट लास्ट में पढ़ते हैं, बच्चे क्या करते हैं, इन चीजों को लास्ट में लेकर जाते हैं, तो लास्ट में पढ़ लेंगे सर, लास्ट में नहीं, शुरू से ही इनको पढ़ते रहो, जब भी मौका मिले रिवाइज कर लो। इनसे दो क्वेश्चन आ जाए, तीन क्वेश्चन आ जाए तो मजे आ जाएंगे, आप गलत नहीं होंगे, सही सही जाएंगे। क्योंकि बेटा जी आपको एक बात बता दूं मैं, पिचहत्तर क्वेश्चन से पिचहत्तर में से 20 से 30 क्वेश्चन भी सही नहीं होते हैं लोगों के। और इस बार सबसे बड़ा जो चेंज है, सबसे बड़ा जो चेंज है, सबसे बड़ा जो चेंज है Syllabus में या पैटर्न में, वो क्या है, वो क्या है, वो है कि सर 40%, पिछली बार ऐसा नहीं था, 40% जो है लाना, 40% लाना जो है, 40% लाना जो है वो कंपलसरी कर दिया है। 40% लाना ही है तभी आप पास हो सकते हो। In each of the papers, दोनों पेपर्स में से हर एक में आपको क्या लाना है, 40% तो लाने ही लाने। यानी इसका मतलब है लगभग आपको 35 क्वेश्चन 75 में से तो सही करके आने ही आने हैं। तो इसलिए आपको जो टॉपिक्स इजी है, जिन टॉपिक्स को हम जनरली पढ़ लेंगे, याद हो जाएंगे अच्छे से, हम रिवाइज कर सकते हैं फटाफट, उन टॉपिक्स को रोजाना हमें हर दो चार दिन में रिवाइज करते हुए रहना है, ताकि लास्ट में जब इन टॉपिक से क्वेश्चन आएंगे तो 15-20 क्वेश्चन तो हमारे जनरली सही वैसे ही हो जाएंगे। ठीक है, तो ये दिमाग हमें लगाना है, इस तरह से रणनीति हमें बनानी है। ये नहीं किताब उठाई, लक्ष्य खरीद लाए, वो किताब खरीद लाए, वो पनोरमा खरीद लाए और पढ़ने लग गए, नहीं, ऐसा नहीं करना है। तरीका अपनाना है, किस तरीके से नौकरी लगी जा सकती है, किस तरह से हम 75 में से कम से कम 40 क्वेश्चन 45 क्वेश्चन सही करके आए, ये रणनीति हमारी है। अगर आप केवल 40% करिए तो भी सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि आपको पता है आप भी तैयारी कर रहे हैं पहले से और आपके साथी भी तैयारी कर रहे हैं पहले से, कुछ बच्चे नए भी हैं जो तैयारी कर रहे हैं, है ना, तो फर्क पड़ता है उन चीजों का। लास्ट में कट ऑफ में यही फर्क आता है, है ना। तो उस चीज का ध्यान रखना, सटीक रणनीति बनानी है कि हम औरों से अलग क्या करें, और बच्चे ये कर रहे हैं, हम थोड़ा सा अलग क्या करें ताकि कट ऑफ में से 2 नंबर हमारे ज्यादा मिले, है ना, ऐसा काम हम क्या करें, तो वो उस चीज के बारे में हमें सोचना है, वो रणनीति हमें बनानी है। पेपर लीजिए, एक पेन लीजिए और सबसे पहले खुद को देखिए, मुझे क्या-क्या चीजें आती है, क्या-क्या चीजें मेरी कमजोर है, क्या-क्या चीजें मेरी स्ट्रोंग है, क्या-क्या चीजें मुझे ज्यादा पढ़नी है, क्या-क्या चीजें मुझे कम पढ़नी है। एक कंप्लीट पेपर पेन पे अपने हिसाब से, क्योंकि हर बच्चे की तैयारी अलग होती है, सभी बच्चों पर एक बात लागू नहीं होती है। मैं बता दूं ऐसे ऐसे कर लेना, नहीं, आपको आप कितने पानी में हो वो देखना है, कहां तक आपने पढ़ लिया, क्या आपका कमजोर है, क्या आपका स्ट्रोंग है, वो पॉइंट आपको लिखना है और उनसे फिर रणनीति बनानी। ठीक है सर, अब आपकी बात हो गई एजुकेशन साइकोलॉजी, सारी चीज आ गई, ये आ गया आपका फर्स्ट पेपर। सेकंड पेपर में सीनियर सेकेंडरी लेवल की नॉलेज आपसे पूछी जाएगी, सब्जेक्ट कंसर्न, फिर सब्जेक्ट कंसर्न ग्रेजुएशन लेवल की चीजें आपकी पूछी जाएगी और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल की। हम इंग्लिश की कंप्लीट बात करेंगे, इंग्लिश का तो कंप्लीट Syllabus हम देखेंगे, है ना, ये एक कॉमन Syllabus दिया गया। फिर देखो पैडागोजी यहां पर ऐड कर दी है थोड़ी सी, है ना, थोड़ी सी यहां पर पैडागोजी ऐड कर दी है। पैडागोजी मतलब जैसे सी टेट आप देते होंगे, है ना, तो आपने पैडागोजी का नाम सुना होगा। पैडागोजी में थोड़ी बहुत साइकोलॉजी, थोड़ी बहुत अपनी मनोविज्ञान वाली बात होगी, थोड़ी बहुत एप्लीकेशन बेस्ड टीचिंग की बात होगी, टीचिंग मेथड्स की थोड़ी सी बात आ जाएगी। इस तरह से पैडागोजी हमें पढ़नी। टीचिंग लर्निंग मटेरियल है, यू टीचिंग लर्निंग मटेरियल हम पहले नहीं पढ़ते थे, अब पढ़ेंगे। टीचिंग लर्निंग मटेरियल हम रीट में पढ़ते हैं, जिसको यहां भी हमें पढ़ना है। और फिर आईसीटी वाली थोड़ी बहुत कंप्यूटर की नॉलेज आ गई, है ना, थोड़ी बहुत कंप्यूटर की नॉलेज आ गई कि क्या है क्या नहीं। तो ये था Syllabus टोटल 450, यानी आपका ये जो पेपर है सेकंड पेपर, ये कितने नंबर का होगा सर? 300 नंबर का पेपर होगा, 150 का फर्स्ट होगा, 450 नंबर हो गए। 450 नंबर में से कम से कम भी नहीं ना तो आपको 370 प्लस तो रहना ही रहना है। ये टारगेट लेके चलना है कि 370 350 प्लस रहना है। एससी एसटी कैटेगरी वालों का जो टारगेट है वो रहेगा लगभग 300 से 325 330 तक का टारगेट लेकर चलना है। ये नहीं कि आप रह जाओ, ऐसा नहीं करना। ठीक है सर, ये बात हो गई हमारी। अभी ये आगे सारी रणनीतियां जो भी चीजें हैं इन्होंने डिवाइडेशन किया है, ये बात आ गई। अब हम बात करेंगे आगे अपने Syllabus पर। किस पर बात करेंगे? Syllabus, इंग्लिश का Syllabus. किसका Syllabus? इंग्लिश का Syllabus क्या था सर पहले? इंग्लिश Syllabus, इंग्लिश सब्जेक्ट जो हमारे पास है जिससे हम टीचर बनेंगे, उसके लिए हमें क्या-क्या पढ़ना है सर, ये तो पता होना ही चाहिए। सबसे पहले है अपने पास, अच्छे से देख लो, देखो ये पिछली बार दिया गया था, इसमें पेपर में क्वेश्चन का डिवाइडेशन नहीं है कि ये 55 है, ये 55 है, 55 है, ऐसा नहीं है। पिछली बार सेकंड ग्रेड में भी ऐसा ही हुआ था, बच्चे ग्रामर ज्यादा पढ़ के चले गए थे, लिटरेचर के क्वेश्चन ज्यादा आ गए। इसी तरह पिछली बार का Syllabus सर वही है, इसमें क्वेश्चन का जैसे पार्ट वन है तो ये कितने नंबर का है ये हमें नहीं दिया गया, तो जो नया Syllabus आएगा हो सकता है उसमें भी नहीं दे, क्योंकि नया जो सेकंड ग्रेड का एग्जाम हुआ था उसमें भी नहीं था, तो ये नहीं आएगा। तो हमें हर पार्ट को इक्वल इंपॉर्टेंस देनी है, ये बात आपके मन में दिमाग में ठान लेना, हर पार्ट को हर पार्ट को बराबर प्राथमिकता देनी है, बराबर इंपॉर्टेंस देनी है, हर पार्ट को बराबर इंपॉर्टेंस देनी है। ये आपकी रणनीति में चीज शामिल कर लेना। आप ऐसा नहीं बोल सकते सर मैं प्रेपोजिशन मुझे थोड़े से कम आते हैं, प्रेपोजिशन का क्या करूं, इनको छोड़ दूं क्या? नहीं, प्रेपोजिशन के क्वेश्चन चार से पांच क्वेश्चन आ सकते हैं और आते हैं, फिर गलत हो गए तो क्या होगा? सर वन वर्ड नहीं पढ़ के जाऊं, वोकैबुलरी नहीं पढ़ के जाऊं, क्या होगा? दस बारह क्वेश्चन गलत हो जाएंगे, हालत खराब हो जाएगी वहां पर। तो इस तरह से हम हर एक पार्ट पर दिमाग नहीं लगाना, हमें पढ़ना सब है, कंप्लीट पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, एक ही बार में पढ़ना है। बार बार वैकेंसी नहीं आती है, तीन साल चार साल में एक वैकेंसी आती है बेचारी सरकार द्वारा। तो इस अवसर को, इस अपॉर्चुनिटी को हमें खोना नहीं है भाई। इस बार हमें झंडे गाड़ने हैं, इस बार हमें एग्जाम क्रैक करना है, नौकरी लगनी है। अब अगर आगे कब वैकेंसी आए सरकार जाने, है वो सरकार के ऊपर है। हमें इस वैकेंसी में सिलेक्शन लेना है तो हमें उसी हिसाब से पढ़ना है, जितना पढ़ना पड़ सके, जितना पढ़ना पड़े उतना हमें पढ़ना पड़ेगा। सही बात नहीं है? तो देखो सीनियर सेकेंडरी लेवल में ग्रामर वाला पार्ट दिया गया है, ग्रामर वाला पार्ट दिया गया। देखो आर्टिकल डिटर्मिनर्स हैं जो हमें बहुत ईजी लगते हैं, लेकिन एग्जाम में गलत हो जाते हैं, है ना, हालत खराब हो जाती है, है? तो मैं ईजी नहीं लेना है चीजों को, फाउंडेशनल तरीके से बिल्कुल जीरो लेवल से तैयारी स्टार्ट करनी है और अपर लेवल तक हमें जाना है। फिर ट्रांसफॉर्मेशन में देखो चारों पार्ट आ गए, डायरेक्ट डायरेक्ट आ गया, एक्टिव पैसिव आ गया, अफर्मेटिव नेगेटिव इंटेरोगेटिव, साधारण वाला जो सेंटेंस है वो आ गया, उसके बाद सिंपल कंपाउंड कॉम्प्लेक्स आ गया, यानी ये पैटर्न आ गया जो आप सेकंड ग्रेड में पढ़ेंगे, एस पी ओ सी ए वाला क्वेश्चन यहां पर आ जाएगा। कंपाउंड दे देगा इसका कॉम्प्लेक्स बनाओ, कॉम्प्लेक्स दे देगा इसका सिंपल सेंटेंस बनाओ। ऑक्सिलियरीज यानी मॉडल्स आ गए, सारी वर्ब्स आ गई, प्रेपोजिशंस, फिर देखो ये वोकैबुलरी पार्ट वाला आ गया, फ्रेजल वर्ब्स और इडियम्स आ गए। फ्रेजल वर्ब्स लगभग डेढ़ सौ से दो सौ हमें पढ़कर जानी है, वो मैं आपको पढ़ाऊंगा, है ना, और ऑलरेडी यूट्यूब पर पढ़ा रखी है, आप देख सकते हैं फ्रेजल वर्ब बहुत शानदार तरीके से। इडियम्स स्टार्ट कर दिए हैं, थर्टी इंपॉर्टेंट इडियम्स, एक बार दस एक बार बीस, दो वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है जिनको काफी सारे बच्चों ने देखा है, काफी सारे बच्चों ने प्यार दिया है, तो वो थर्टी इडियम्स इंपॉर्टेंट हैं, वो पढ़ा दिए। ऐसे ही मैं आपको लगभग डेढ़ सौ इडियम्स पढ़ाऊं, वन फिफ्टी इडियम्स पढ़ाऊंगा, आपके एग्जाम में मिल जाएंगे, आई कैन गारंटी, मेरी गारंटी। प्रिसाइज राइटिंग है, ये हमें सीखनी है कि कैसे हम किसी चीज को प्रिसाइज कर सकते हैं। बहुत बड़ी चीज है, हमें उसको प्रिसाइज करना है, छोटा करना है और संक्षिप्त करना है, तो अच्छे तरीके से करना है ताकि उसकी इंपॉर्टेंस खराब नहीं हो। तो वो कैसे करेंगे। उसके बाद लेटर्स हमें कैसे लिखने हैं, हमें लगता है लेटर सर बचपन से लिख रहे हैं, नाइन टेंथ क्लास से लेटर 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 आते हैं, लेटर लिखने, क्वेश्चन गलत हो जाता है आपका। लेटर का फॉर्मेटिंग, डेट कहाँ क्या आता है, कहाँ क्या नहीं आता, कौन से लेटर में कैसी लैंग्वेज, कौन से लेटर कहाँ लिखा गया, कैसे लिखेंगे, किसको लिखेंगे, कब लिखेंगे, सारी चीजें भाई, यानी सारी की सारी परिभाषाएं याद करनी। उसके बाद रिपोर्ट कैसे बनाते हैं, एक रिपोर्ट में क्या क्या चीजें होनी चाहिए, क्या क्या चीजें नहीं होनी चाहिए, कौन उसकी लैंग्वेज कौन से पर्सन में होनी, होनी चाहिए, या फर्स्ट पर्सन में होनी चाहिए, सेकंड पर्सन में होनी चाहिए, थर्ड पर्सन में होनी चाहिए, कौन से पर्सन में होनी चाहिए।
फिर बात करेंगे ग्रेजुएशन लेवल। ग्रेजुएशन लेवल में ये पोएम्स दी गई हैं, ये पोएम्स हैं, आठ पोएम्स हैं। Milton on his blindness, go and catch a falling star, शानदार पोएम। डैफोडिल्स थोड़ी सी बड़ी है लेकिन अच्छी है। Ode to the west wind और odd on a Grecian urn, ये दो पोएम है, थोड़ी सी डिफिकल्ट पड़ेंगी लेकिन हम पढ़ लेंगे इनको अच्छे से, है ना, दो तीन बार में इनको याद कर लेना है। ये दो पोएम ही डिफिकल्ट पड़ती है बस। माई लास्ट डचेस बहुत ईजी है, कहानी है डायरेक्टली। निजिम एजिकेल की नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन, छोटी सी एक स्टोरी फॉर्म में कहानी आ जाएगी। डांस ऑफ यूनक्स, यूनक्स कैसे डांस करते हैं, कैसी उनकी लाइफ होती है, क्या उनके पेन्स होते हैं, हैं? किस तरह की समस्याएं उनके जीवन में आती है, ये बात कही है कमला दास ने, है ना। कमला दास जिसको हम कन्फेशनल पोइट कहते हैं, ऐसी पोएट जो कन्फेशनल रही है हमेशा उनकी पोइट्री में, ऐसा झलकता है कि यार वो उनकी पर्सनल लाइफ हमें बता रही है, इसलिए हम उनको कन्फेशनल पोएट कहते हैं। ठीक है, ये बात हो गई। ठीक है सर, ये बात हो गई। उसके आगे क्या बात है, उसके आगे बात है ड्रामा है हमारे पास। ड्रामा में मकबत हमें पढ़ना है, एज you like it हमें पढ़ना है, मकबत हमें पढ़ना है और एज you like it हमें पढ़ना है। ये चलो कंप्लीट स्ट्रेटेजी मैं पीडीएफ भी डाल दूंगा आपको, टेलीग्राम पर पीडीएफ मिल जाएगी। English By Vishnu Sharma नाम से टेलीग्राम चैनल है, वो टेलीग्राम चैनल आप जरूर ज्वाइन कर लेना। ठीक है भाई, ड्रामा में मकबत है, एज you like it है, ऑफ स्टडीज है बैकन की, आपने पढ़ी होगी ग्रेजुएशन लेवल में। Lamb in praise of chimney sweepers, chimney sweepers जो है कितने अच्छे होते हैं, कितने भयंकर तरीके से वो काम करते हैं अंधेरे में, हैं, उनकी कईयों की आंखों की रोशनी चली जाती है, कईयों के साथ क्या हो जाता है, बहुत सारी चीजों के बारे में बात करी है लैम्ब ने। फिर फिक्शन में है अपने पास थॉमस हार्डी का मेयर ऑफ कास्टर ब्रिज और आर के नारायण का वेंडर ऑफ स्वीट, जो कि बहुत ईजी है, अच्छे से आप पढ़ लेंगे। कैरेक्टर वाइज क्वेश्चन हमें पूछे जाते हैं यहाँ से। फिर बात करेंगे यहाँ पर, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, चलिए बात करते हैं हम यहाँ पर इसकी, ये an acquaintance with the following literary forms है जो हमें पढ़नी है, साफ साफ दी थी पिछली बार। ऑड पढ़ना है, elegy, ballad, sonnet, epic, Goethe और एलगरी हमें पढ़कर जाना है इनके बारे में। Simile, metaphor, personification, irony, hyperbole, onomatopoeia, synecdoche और ऑक्सीमोरॉन या ऑक्सीमोरॉन हम इसको कहते हैं। ये फिगर्स ऑफ स्पीच और लिटरेरी टर्म्स अपने पास हो गए। फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन, वर्ड स्ट्रेस, इसके दो से चार क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन कंफर्म आते हैं और ये लगभग बच्चों की गलत जाते हैं, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, कट ऑफ वाला टॉपिक रहेगा अपने इंग्लिश में। इसको आज से ही पढ़ना चालू कर दो आप। मैं बोल रहा हूं अगर ये तीन क्वेश्चन आपके सही चले गए, कंफर्म सिलेक्शन आपका, I can guarantee, confirm selection आपका। फिर है पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल में वेस्टलैंड थोड़ी सी टफ पड़ती है, बाकी birthday party easy, cry the peacock easy, creole, pidgin, code switching, code mixing, ये रेगुलर हम काम में लेते हैं।
हैं कि भाई मैं गारंटी दे सकता हूं that you will get selected. अब मैंने दो लैंग्वेज यूज करी, कोड मिक्सिंग करी या कोड स्विचिंग करी, तो ये चीजें यहां पर हमें पढ़नी है, वेराइटीज ऑफ लैंग्वेज। ये वाला जो पार्ट है ये चला गया फर्स्ट पेपर में। ये सबसे बड़ी खुशखबरी है। इंग्लिश वाले जो बच्चे हैं वो सबसे ज्यादा खुशी इस बात को लेकर हैं कि एजुकेशन साइकोलॉजी नहीं पढ़नी पड़ेगी। अब तो केवल हमें क्या पढ़ना है, अब तो केवल हमें ग्रामर पढ़नी है, लिटरेचर पढ़नी है, एजुकेशन साइकोलॉजी हिंदी में पढ़ लेंगे भली से, हम इंग्लिश में नहीं पढ़ लेंगे, इंग्लिश में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है, हैं, हद से ज्यादा परेशानी आ जाती है। तो ये बात हो गई सर हमारी, ठीक है, और ये मैंने आपको बता ही दिया। अब हम बात करेंगे हमारे फर्स्ट वाले स्लाइड पर वापस हम आ जाते हैं कि हमें क्या रणनीति बनानी है सर, हमें क्या रणनीति बनानी है, किस तरह से हम तैयारी करें। ठीक है, आवेदन आपका बता दिया। एग्जाम कब होगा, एग्जाम के बारे में आप वेट कर रहे होंगे। सबसे पहले तो सर हमें ये बता दो एग्जाम कब होगा, हम तो यही जानने आए थे, कई बच्चे यही जानने आते हैं डायरेक्टली एग्जाम कब होगा। एग्जाम मैं आपको बता दूं, एक्सपेक्टेड बता रहा हूं, एग्जाम एक्सपेक्टेड आपका एग्जाम होगा मई, जून और जुलाई के बीच। मिड का मंथ हम ले लेते हैं जून। यहां पर क्या है, सरकारी स्कूल की छुट्टियां होती है, प्राइवेट स्कूल की छुट्टियां होती है, खाली समय कोई भी जो भी डेट तीन चार दिन, पांच सात दिन, आठ दिन, दस दिन, बारह दिन लगभग ये एग्जाम चलेगा। तो इस डेट का ड्यूरेशन देखकर या तो मई के लास्ट में जब विद्यालय की छुट्टियां हो जाती है, या जून के बीच में, या जून के लास्ट में स्कूल शुरू होने से पहले, ये थोड़ा सा ड्यूरेशन रहेगा, है ना, या फिर जुलाई। ये डेढ़ से दो महीना जो है ना, ये ही थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लग रहा है, यहां पर एग्जाम होगा। कहीं बोल रहे हैं, कहीं मारुति बोल रहे हैं अक्टूबर में होगा, दिसंबर में होगा। अरे भाई इतना टाइम लगेगा क्या, दिसंबर में फॉर्म भर जाएंगे, बच्चे खून नहीं पी जाएंगे, सरकार का हालत खराब नहीं कर देंगे आप लोग सरकार की, भाई फॉर्म भरवा लिया, एग्जाम की डेट कहाँ है, हम कब तक तैयारी करते रहे पागलों की जैसे। दस महीने अक्टूबर दिसंबर से लेकर दस महीने तैयारी करते हैं। अरे दस महीने बेचारे बच्चों को किराए से यहाँ रहना भी है, आना भी है, जाना भी है। तो इतना सरकार को भी अंदाजा है, वो पागल नहीं है। और अब सरकार बदल गई, सारी चीजें बदल गई है ना, और इतने सारे जो कांड हो रहे हैं राजस्थान में, उनके कारण जो है थोड़ी सी अवेयरनेस भी आ गई है। अब चीजों को लेकर सारे जो अधिकारी हैं सीरियस भी हैं, तो एग्जाम इतना लेट नहीं जाएगा, ये गारंटी है। विद इन सिक्स मंथ एग्जाम होगा, देखना कहीं मारते बोलेंगे अक्टूबर में होगा, दिसंबर में होगा, नहीं होगा, गारंटी है ये। तो सारी चीजें आ गई। न्यू सिलेबस के बारे में हमने जानकारी करी, कैसे तैयारी करें, तैयारी हमारी कैसे होनी चाहिए, फर्स्ट पेपर की तैयारी हम कैसे करें, सेकंड पेपर की हम तैयारी कैसे करें, इस बारे में बात कर लेते हैं। चल, RPSC first grade and second grade, RPSC first grade and second grade एक कंबाइंड कोर्स है आपके लिए। अब इसको कंबाइंड कोर्स नाम सुनते हैं आप चले मत जाना कि नहीं सर ये तो आप कोर्स बेचने लग गए। नहीं बेटा ऐसा नहीं कर रहा मैं, कोर्स बेचने वाले हजारों रुपए लेते हैं बच्चों से, है ना। ये कंबाइंड कोर्स है जिसमें आपको दोनों जो कोर्स है 1st grade सेकंड ग्रेड दोनों की तैयारी एक साथ मिल जाएगी। केवल 1st grade में हमें लिटरेचर ही एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ता है। प्लस सर आपको क्या मिलेंगे, हमें क्या देंगे आप, 200 से ज्यादा टेस्ट आपको मिलेंगे, यानी टेस्ट सीरीज इसमें आपके लिए इंक्लूडिंग है। टेस्ट, टेस्ट कैसे होंगे सर, टॉपिक वाइज भी है। ऑलरेडी डेढ़ महीने पहले से टेस्ट सीरीज है, काफी सारे बच्चों ने ज्वाइन कर रखी है। टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे और फुल टेस्ट भी आपके यहाँ पर होंगे, फुल टेस्ट भी आपके यहाँ होंगे टॉपिक वाइज। ऑलरेडी, ऑलरेडी 30 प्लस जो टेस्ट है वो हो चुके हैं, तो ऐसा नहीं है कि टेस्ट नहीं हो रहे, टेस्ट हो रहे हैं। तो टॉपिक वाइज टेस्ट भी होंगे, फुल टेस्ट भी होंगे। तो ये है आपकी तैयारी। मान लीजिए सर हमें तो कोर्स नहीं लेना है, हमें केवल टेस्ट सीरीज चाहिए, हमने तो पढ़ रखा है, तो केवल टेस्ट सीरीज आप ले लो एट द रेट 199 एक साल के लिए, यानी जब तक आके एग्जाम नहीं होगा तब तक के लिए, टिल एग्जाम, मात्र एक सौ निन्यानवे रुपए में 200 से ज्यादा आपको टेस्ट मिलेंगे। इससे तो कहीं 200 से तो कहीं ज्यादा होंगे, अमूमन बता रहा हूं 200, 200 से तो बहुत ज्यादा होंगे, ये मेरी गारंटी, ठीक है। आप ट्रस्ट कर सकते हैं, एक सिलेक्टेड टीचर पर ट्रस्ट, ट्रस्ट आप कर सकते हैं, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज मिलेगी आपको एट द रेट 199, एक रुपए का एक टेस्ट है, इससे कम राजस्थान में कोई नहीं देगा और इससे अच्छा कोई नहीं देगा, ये मेरी गारंटी है। पूरी कोशिश करेंगे। सर एक्स्ट्रा हमें क्या दोगे आप? एक्स्ट्रा के लिए मैं आपको बता दूं कि अगर टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन करते हैं, कोर्स आप ज्वाइन करते हैं, फ्री नोट्स आपको मिलेंगे मेरे, फ्री नोट्स आपको मिलेंगे मेरे, हैंड रिटर्न मैं हाथ से बनाऊंगा और आपको भेजूंगा, मैं हाथ से बनाऊंगा और मैं आपको भेजूंगा, और फ्री जो नोट्स हैं वो आपको दूंगा, ये मेरी गारंटी। हम तैयारी करेंगे जबरदस्त, सिलेक्शन होगा इस बार। कैसे तैयारी करें, ये हो गई बात पूरी। अब आपको तैयारी के लिए आज से ही आप मिनिमम, आज से ही आप मिनिमम 6 से 8 घंटे तो आप देना चालू कर दें। 6 से 8 घंटे आप देंगे तब जाके आप लगभग 3 से 4 महीनों में अपना Syllabus कर पाएंगे। 3 से 4 महीने में आप Syllabus कंप्लीट कर पाएंगे। 3 से 4 महीने में आपका Syllabus कंप्लीट होगा। लेंदी Syllabus है और ये तो 6 से 8 घंटे तो मिनिमम टाइम मैं आपको बता रहा हूं, इतना तो देना ही देना है, 6 से 8 घंटे। फिर जैसे ही आपका Syllabus आपको लगे अब पूरा हो रहा है, इस तैयारी को डाल दो आप रिवीजन में, इस तैयारी को डाल दो आप रिवीजन में, रिवीजन भी सेम टाइम करो, प्लस जो आप 2 से 4 घंटे एक्स्ट्रा देंगे वो आप दो टेस्ट को, मॉडल पेपर्स को, टेस्ट को दो और मॉडल पेपर्स को दो, मॉडल पेपर्स को दो। फिर ये टाइम 2 से 3 घंटे या 2 से 4 घंटे मॉडल पेपर्स को दो। जो वीकनेस रह रही है उसको वापस रिवाइज करो। एग्जाम तक तो आप सैकड़ों टेस्ट दे चुके हो, ये कंफर्म कर लो कि हमने हजारों टेस्ट, सैकड़ों टेस्ट दे लिए सर, अब कोई दिक्कत नहीं, अब एग्जाम कब हो, बस ये तैयारी आपकी होनी चाहिए, तभी सिलेक्शन होता है। हम सोचे पढ़ लेंगे यार, आज पढ़ लें, कल पढ़ लें, पढ़ लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे, एग्जाम आ जाता है, हालत खराब हो जाती है। ऐसा नहीं करना, Syllabus जल्दी से जल्दी Syllabus कंप्लीट करना है और फिर रिवीजन पर डालना है उसको, और फिर टेस्ट और मॉडल पेपर्स पर ध्यान देना है। साथ ही साथ जैसे Syllabus कंप्लीट कर रहे हैं, टॉपिक पूरा, टॉपिक पूरा हो गया तो टॉपिक वाइज टेस्ट, टॉपिक वाइज टेस्ट दे लो फटाफट से, एक टॉपिक एक दो टेस्ट, काम खत्म टॉपिक का, नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट। ऐसे नहीं टॉपिक पढ़ लिया टेस्ट नहीं दे रहे, नहीं, टॉपिक वाइज टेस्ट साथ के साथ हमें देना है। इस तरह से हमें तैयारी करनी है, सिलेक्शन श्योर होगा। मेरे साथ जुड़िए, मैं Vishnu Sharma, RPSC selected second grade teacher, हमेशा आपके साथ हूं। इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Same English by Vishnu Sharma नाम से टेलीग्राम चैनल है, उसको भी आप ज्वाइन कर लें, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, धन्यवाद।